नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसी भी लोन का मंथली इंस्टॉलमेंट कैसे निकालते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी एक टेबल को यहाँ पे डिज़ाइन करके रखा है, जहाँ पे मैंने लिया है serial number, customer name, loan amount मतलब कितना लोन आपने लिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ड्यूरेशन मतलब कि आपने कितने साल के लिए ये लोन लिया है, उसके बाद यहाँ पे इंटरेस्ट, फिर टोटल अमाउंट और लास्ट में इंस्टॉलमेंट। इंटरेस्ट, टोटल अमाउंट और इंस्टॉलमेंट को हम यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे आपको इंटरेस्ट को कैलकुलेशन करके दिखाएंगे और इसके लिए आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखना होगा। हम सबसे पहले लिखेंगे इक्वल, फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद लोन अमाउंट को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद मल्टीपल साइन देंगे, फिर हम यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट को सिलेक्ट करेंगे, फिर देंगे मल्टीपल साइन, उसके बाद हम यहाँ पे ड्यूरेशन के ईयर को सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए आपका इंटरेस्ट जो है वो कैलकुलेशन होके निकल आया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखिए 80,000 रुपये 5% ब्याज में अगर 4 साल के लिए कोई लेता है तो उसका इंटरेस्ट आ जाएगा 16,000 रुपीज़। अभी बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए ड्रैग करके मैं यहाँ पे ऑटो फिल कर दूंगा। अब मैं आपको यहाँ पे टोटल अमाउंट कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए लोन अमाउंट के साथ आपको यहाँ पे इंटरेस्ट को ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फॉर्मूला के लिए हम लिखेंगे equal sign loan amount plus interest amount. Just एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही टोटल अमाउंट कैलकुलेट हो जाएगा। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से डबल क्लिक करके ऑटो फिल कर देना है। ये देखिए दोस्तों, अब मैं आपको यहाँ पे मंथली इंस्टॉलमेंट को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए यहाँ पे आपको एक फॉर्मूला लिखना है। हम सबसे पहले लिखेंगे इक्वल साइन, फिर आपको यहाँ पे टोटल अमाउंट को सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे डिवाइडेड साइन देंगे। डिवाइडेड साइन देने के बाद आपको यहाँ पे ड्यूरेशन को सिलेक्ट करना है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ड्यूरेशन मतलब लोन टेन्योर जो है वो यहाँ पे ईयर वाइज दिया हुआ है, लेकिन हम यहाँ पे जो इंस्टॉलमेंट निकालेंगे वो मंथली वाइज होगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे डिवाइडेड बाई 12 कर देंगे। डिवाइडेड बाई 12 करने के बाद जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए इंस्टॉलमेंट अमाउंट जो है वो कैलकुलेशन होकर निकल आया है। बाकियों को कैलकुलेशन करने के लिए जस्ट डबल क्लिक करके ऑटो फिल कर देंगे। तो ये हो गया हमारा monthly Installment calculation. दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पे लोन अमाउंट को थोड़ा चेंज करके दिखाऊंगा। पहला वाला जो लोन अमाउंट है इसको मैं यहाँ पे चेंज करके 90,000 कर दूंगा और चेंज करने के साथ ही ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखिए इंटरेस्ट जो अमाउंट है, टोटल जो अमाउंट है and instalment amount automatically calculation हो जाएगा।
तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसी भी लोन का interest, total amount and monthly installment को कैलकुलेट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.